Hello friends, welcome to golden career. RRB PO and clerk mains exam के लिए हम कंप्यूटर की वीडियोस ला रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे INTERNET TECHNOLOGIES से रिलेटेड कुछ टर्म्स के बारे में। टोटल तेरह चौदह टर्म्स हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है, इनमें से मतलब किसी हर एग्जाम में दो तीन टर्म तो हर एग्जाम में आपके हर मेंस में आते ही आते हैं। तो इन सारे टर्म्स को अगर एक बार आप समझ लेंगे तो जो भी दो तीन क्वेश्चंस आपके एग्जाम में इनसे रिलेटेड आएँगे वो आप बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। एमसीक्यूज़ के जो वीडियो आ रहे हैं, ऑल दो मैंने बोला था कि मैं दो वीडियोस और लाऊंगा, बट अब मैं वीडियोस नहीं ला रहा हूँ, उसकी जगह मैं ये वीडियो लाया हूँ क्योंकि मैंने देखा, मैंने बहुत से एमसीक्यू सर्च किए, ऑलमोस्ट 99% कवर हो चुका है, मे बी एक परसेंट कहीं रह गया हो आपके एग्जाम में और कुछ बाहर का नहीं आना है, सिर्फ सारी वीडियोज़ आप देख लीजिएगा। हाँ, सिर्फ PREMIUM MEMBERSHIP के लिए वीडियो हैं। ये वीडियो भी सिर्फ पेड मेंबर्स के लिए है पूरी वीडियो, और अगर आपको पूरी वीडियो देखनी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। नाइन्टी नाइन रुपीज़ में हमारी पेड मेंबरशिप ले सकते हैं और वहाँ पर आपको पेमेंट करने के बाद सिर्फ ट्वेंटी फोर आवर्स का वेट करना है, उसके बाद आपको मेंबरशिप मिल जाएगी। चलिए, पहला टर्म है इंट्रानेट। अभी कुछ देर की वीडियो free मेंबर्स के लिए भी एक्सेसिबल है। इंट्रानेट क्या होता है? देखिए, इंटरनेट तो आपको पता होगा जो आप एक्सेस करते हैं, ठीक है, आप उससे कोई भी डेटा पूरे वर्ल्ड में कहीं भी है जो इंटरनेट से कनेक्टेड है, आप उस सिस्टम से डेटा को डाउनलोड कर सकते हैं। इंट्रानेट क्या होता है? इंट्रानेट एक नेटवर्क होता है। इंट्रानेट भी एक क्या होता है? नेटवर्क होता है, लेकिन ये कहाँ होता है? ये विद इन ऑर्गेनाइजेशन होता है, विद इन ए ऑर्गेनाइजेशन। अभी जैसे किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंडर का, उसके अंदर का जो नेटवर्क बना हुआ है उसको हम इंट्रानेट बोलेंगे। जैसे बैंक का अपना इंटरनेट का नेटवर्क होता है जिसके थ्रू हम बैंकिंग सर्विसेज को एक्सेस करते हैं। जब आप ब्रांच में जाएंगे तो देखेंगे कि आप बैंक का तो डेटा एक्सेस कर पाएंगे, लेकिन आप ऐसा नहीं इस पर गूगल ओपन कर सकें, तो वो भी एक इंट्रानेट होता है। एक एक्स वाई जेड ऑर्गेनाइजेशन है, उसके अंदर एक हज़ार कंप्यूटर्स हैं, उन एक हज़ार कंप्यूटर्स में जो है, सॉरी, एक हज़ार कंप्यूटर्स आपस में कनेक्टेड हैं, वो एक प्रकार का इंट्रानेट है, ठीक है। और वो कोई इंटरनेट नहीं है, उसमें आप कंप्यूटर का डेटा एक्सेस कर सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं कि आप सब कुछ एक्सेस कर सकते हो। तो ऐसे नेटवर्क को जो है हम बोलते हैं इंट्रानेट। चलिए अगला टर्म देखते हैं। अगला टर्म है हमारा एक्स्ट्रानेट। एक्स्ट्रानेट क्या है? एक्स्ट्रानेट जो होता है वो भी एक प्रकार का नेटवर्क होता है, लेकिन वो अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन, सपोज एक ऑर्गेनाइजेशन आपकी है, आ, यहाँ पर एक हज़ार कंप्यूटर्स लगे हुए हैं, ये है आपकी इंदौर में, एक हज़ार कंप्यूटर्स और हैं, ठीक है, यहाँ पर लगे हुए हैं पुणे में, और पाँच सौ कंप्यूटर्स की एक उनकी और ब्रांच है जो कि है अहमदाबाद में, ठीक है। ये तीनों अगर आपस में कनेक्टेड हैं तो इस प्रकार के हम जो, अ, इंटरनेट कनेक्शन है जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर का, तो फिर उसे जो है हम बोलते हैं एक्स्ट्रा नेट, ठीक है।
तो I think जो है आप ये एक्स्ट्रानेट समझ गए होंगे। अब हम बात करते हैं गेटवे के बारे में। तो गेटवे क्या होता है? गेटवे एक किसी नेटवर्क का पॉइंट होता है जो कि किसी अदर नेटवर्क के लिए एक एंट्रेंस का काम करता है, ठीक है। जैसे गेटवे ऑफ इंडिया है, गेटवे ऑफ इंडिया क्या है? इंडिया क्या एक प्रकार से एंट्रेंस है, ठीक है, जो बनाया गया था। सेम आपका जो गेटवे होता है वो किसी और नेटवर्क के लिए एंट्रेंस का काम करता है। जैसे आप किसी website पे हैं, आप आईबीपीएस का फॉर्म भरते हैं, तो आईबीपीएस का फॉर्म भरने के बाद आप पेमेंट वाले पेज पे जाते हैं, है ना, पेमेंट वाले पेज पे, तो वो क्या होता है? वो आपका होता है पेमेंट गेटवे, ठीक है। पेमेंट गेटवे के थ्रू ही आप बैंक को एक्सेस कर पाते हैं और फिर आगे की पेमेंट करके आप बाकी चीज़ें कर पाते हैं। तो ये हो गया आपका गेटवे। गेटवे क्या होता है? गेटवे एक पर्टिकुलर पॉइंट होता है नेटवर्क में जो कि एज ए एंट्रेंस एक्ट करता है किसी और नेटवर्क के लिए। जैसे बैंक का नेटवर्क है वो अलग है, आप आईबीपीएस का यूज़ कर रहे हैं वो अलग नेटवर्क है, दोनों के बीच क्या है, एक पेमेंट गेटवे है, ठीक है। अगर आप कोई इंटरनेट पेमेंट ट्रांजेक्शन कर रहे हैं तो आप देखते होंगे ना कि मर्चेंट की साइट से आप अमेजॉन पे कर रहे हैं तो अमेजॉन की साइट से आप एक पेमेंट गेटवे पे जाते हैं, बिल डेस्क हो गया, सीसी एवेन्यू हो गया जो आपको बीच में दिखता होगा। तो ये सारे हमारे पेमेंट गेटवे हैं और गेटवे का मतलब भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगला है आपका फायरवॉल। अगर आपने हमारी वीडियोस देखी है तो आपको हमने फायरवॉल के बारे में कई बार बताया है, तो I don't think इसमें ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। फिर भी हम बता देते हैं कि फायरवॉल क्या होते हैं। एक प्रकार के प्रोग्राम होते हैं जो कि अनवांटेड इनकमिंग कनेक्शन की रिक्वेस्ट को ब्लॉक कर देते हैं, ठीक है। आ, किसी सर्वर में अगर फायरवॉल लगा हुआ है तो कोई और कंप्यूटर अगर उसको एक्सेस करना चाह रहा है, ठीक है, अनऑथराइज तरीके से, तो उसको वो कनेक्शन को वो ब्लॉक कर देता है। तो फायरवॉल क्या करता है? फायरवॉल जो है रिजेक्ट करता है अनवांटेड इनकमिंग कनेक्शन की रिक्वेस्ट को जो वांटेड नहीं है, ठीक है। तो I think firewall भी अब आपके लिए क्लियर होगा। नेक्स्ट है आपका डीएनएस। डीएनएस का जो फुल फॉर्म है वो होता है आपका डोमेन नेम सर्वर, ठीक है। डोमेन नेम सर्वर है इसका नाम। ये क्या होता है? ये भी एक प्रकार का प्रोग्राम होता है जो कि डील करता है कंप्यूटर के एड्रेसेस के साथ, ठीक है, डोमेन नेम सर्वर, ठीक है। अगर आप देखोगे तो इंटरनेट की एक प्रकार से ये डायरेक्टरी होती है, ठीक है। अभी जैसे डोमेन नेम डॉट इन है डोमेन नेम, तो ये रिप्रेजेंट करता है कि ये website इंडिया की है, ठीक है। डॉट ओ आर जी रिप्रेजेंट करता है ये कोई ऑर्गेनाइजेशन की website है, ठीक है। यही सारे जो है डोमेन नेम होते हैं। हाँ, डॉट नेट होता है वो नेटवर्क ऑर्गेनाइजेशन है, डॉट बिज मतलब बिजनेस की होती है। तो डोमेन नेम सर्वर जो होता है, I think आपको समझ में आ गया होगा कि ये एक प्रकार के प्रोग्राम होते हैं जो कंप्यूटर के एड्रेस से डील करते हैं, ठीक है। जैसे golden career dot co dot in, ये भी एक डोमेन नेम है, ये किसी किसी न किसी डोमेन नेम सर्वर पे होस्ट किया हुआ है, ठीक है। Golden career dot co dot in, ये एक डोमेन है, ठीक है। तो ये डोमेन जो है वो किसी ना किसी सर्वर पे होगा, वो डोमेन नेम सर्वर हुआ, ठीक है। नेक्स्ट हुआ आपका फ्लैश। फ्लैश क्या होता है? देखो फ्लैश कुछ नहीं होता है, एक प्रकार का एनिमेशन प्रोग्राम होता है, ठीक है, जो कि वेब पेज पे डिस्प्ले होता है या कहीं भी डिस्प्ले हो सकता है। फ्लैश मतलब समझ लीजिए चलती फिरती इमेजेस होती हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका फ्लैश। नेक्स्ट है आपका यूआरएल। यूआरएल होता है आपका, इसका फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक है। यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर इसका फुल फॉर्म होता है। और आप देखते होंगे इसे golden career dot co dot in, ये भी एक यूआरएल है, ठीक है। तो यूआरएल होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ये कुछ नहीं होता है बल्कि एक वेब पेज का एड्रेस होता है। जो वेबसाइट के एड्रेस होते हैं ना, Google dot co dot in, golden career dot co dot in, Gmail dot com, ये सारे के सारे यूआरएल हैं, ठीक है। ये किसी ना किसी एक स्पेसिफिक एड्रेस पे आपको ले जाते हैं। जैसे जैसे आप golden career dot co dot in open करोगे तो वो golden career की वेबसाइट जिस सर्वर पे होस्ट है वहाँ पे आपको लेके चला जाएगा और golden career की वेबसाइट खुल जाएगी, ठीक है। तो इसे हम बोलते हैं यूआरएल। तो यहाँ तक की वीडियो थी हमारे जो है पेड मेंबर्स के लिए। आगे कुछ और इंपॉर्टेंट टर्म्स हम डिस्कस करेंगे, सॉरी free मेंबर्स के लिए थी और आगे की वीडियो हमारे सिर्फ पेड मेंबर्स के लिए है, जिसमें हम कुछ और इंपॉर्टेंट टर्म डिस्कस करने जा रहे हैं। अगर आपको पूरी वीडियो देखनी है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, आप नाइन्टी नाइन रुपीज़ का पेमेंट करके आ, उसको एक्सेस कर सकते हैं। ट्वेंटी फोर आवर्स का वेट जरूर करिएगा पेमेंट के बाद, उसके बाद अपना मेल चेक करिएगा।